हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं एक चाय पत्ती से एक ऐसा होममेड रेमेडी आपसे शेयर करने वाली हूँ, जिसे अगर आप अपने बालों पर लगा लेते हैं तो आपके बाल इतने तेज़ी से लंबे होंगे कि बालों को कटवाना पड़ जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, चाय पत्ती हमारे बालों के लिए इतना ज़्यादा असरदार होता है। बस आपको इसे सही तरीके से यूज़ करने का ज़रूरत होता है। तो इसे कैसे कैसे यूज़ करना है, कैसे बनाना है, सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे। बट उससे पहले आप ये यकीन मानिए यकीन मानिए फ्रेंड्स कि ये हमारे बालों को बहुत तेज़ी से लंबा करता है। इसे बनाने के लिए बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें आपको चाहिए होंगी जो कि आपके घर पर बहुत ही इजीली अवेलेबल हो जाएगा। बालों में चाहे किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स है, चाहे बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं या फिर बालों का लंबाई नहीं बढ़ पा रहा है, तो ये रेमेडी आपके लिए बहुत ज़्यादा कारगर होगा। एंड बहुत सारे लोगों को तेल लगाना पसंद नहीं होता है, तो शैम्पू करने से सिर्फ दो मिनट पहले आपको इसे लगाना है, तेल लगाना ज़रूरी नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके लिए आपको चाय पत्ती चाहिए होगा एंड एलोवेरा, जो फ्रेश लीफ होते हैं ना, वही एलोवेरा हमें चाहिए होगा। तो इसे कैसे बनाना है, सबसे पहले आप कोई भी बर्तन में एक गिलास से डेढ़ गिलास के करीब पानी ले लीजिए एंड इस पर डेढ़ चम्मच आप चाय पत्ती ले लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप चाय पत्ती का मात्रा कम करना चाहते हैं तो वो भी सही है, बट ज़्यादा कम नहीं, कम से कम एक चम्मच होना ही चाहिए। अब इसे बिल्कुल अच्छे से आप उबालेंगे। चाय पत्ती में कैफीन होता है जो हमारे बालों को बहुत ही अच्छा कलर देने का भी काम करता है एंड ये हमारे बालों को मजबूत बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, जिससे कि आपके बाल अगर झड़ रहे हैं तो बालों का झड़ना भी बंद हो जाता है। तो जब तक ये चाय पत्ती का पानी उबल रहा है तब तक हम एलोवेरा लीफ से जो टॉक्सिक मटेरियल होता है येलो कलर में, इसे हम हटा लेते हैं एंड इसे अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। एलोवेरा भी सभी के घरों में लगभग लगे ही होते हैं, तो ये बहुत ही सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं जो आपको इस रेमेडी में चाहिए होंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसे साफ़ करने के बाद आपको इससे जेल निकाल लेना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैं चाकू की मदद से जेल निकाल रही हूँ। फ्रेंड्स, जेल निकालने के बाद आपको इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है, ठीक है। ये जेल फॉर्म में होगा तो अच्छे से कट नहीं होगा, बट आपको इसे चाकू लगा लेना है तो ये थोड़ा सा मतलब मैसी हो जाएगा, तो यही आपको यूज़ करना है। एलोवेरा हमारे बालों को बहुत ज़्यादा परफेक्ट बनाने में काम करता है। चाहे जितने भी ज़्यादा आपके बाल ड्राई हो गए हैं या फिर फ्रिजी हो गए हैं, तो इसे ये सही करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आपने सुना भी होगा एंड कई बार यूज़ भी किया होगा। एलोवेरा जेल जो होता है वो हमारे बालों में हाइड्रेशन को मेंटेन करके रखता है, मॉइस्चर लॉक करने का काम करता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको एलोवेरा लेना ही लेना है, इसे आप स्किप नहीं कर सकते हैं। अगर प्लांट घर पर नहीं लगे हुए हैं तो आप इसकी जगह में मार्केट बेस्ड ले सकते हैं। कुछ नहीं होने से अच्छा है कि कुछ मतलब मार्केट से ही हम ले करके यूज़ कर लें, बट फ्रेंड्स आपको स्किप नहीं करना है, ठीक है। आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये चाय का पानी बिल्कुल अच्छे से उबल रहा है। अब हमें यहाँ पर इस एलोवेरा जेल को डाल देना है। अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो यहाँ पर आप एलोवेरा जेल नहीं डालेंगे। इसे बनाने के बाद मतलब चाय पत्ती उबाल लीजिए, उसके बाद बर्नर ऑफ कर दीजिए, फिर आप यहाँ पर एलोवेरा जेल डालेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। मैं यहाँ पर फ्रेश लीफ का यूज़ कर रही हूँ, इसलिए हमें इस पर डालने के बाद कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से उबालना होगा। हाई फ्लेम पर भी आप उबाल सकते हैं, लो फ्लेम पर भी आप उबाल सकते हैं, ठीक है। अब ये जब अच्छे से उबल जाए एंड ये जो पानी था ये एक चौथाई बच जाए, दैट मीन्स एक चौथाई गिलास बच जाए, उसके बाद हमें बर्नर ऑफ कर देना है एंड इसे छान लेना है। ये पानी जो हमें मिला है ना फ्रेंड्स, ये चाय का पानी, ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा कारगर है। आप चाहे तो इसे डायरेक्टली अपने बालों पर स्प्रे कर सकते हैं या फिर जैसे मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ वैसे आप यूज़ कर सकते हैं। ये हमारे बालों को, बालों की लंबाई को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा एंड बाल चाहे जितने भी ज़्यादा झड़ रहे हैं उन बालों का झड़ना कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। अब हमें यहाँ पर अगला इंग्रेडिएंट एंड लास्ट इंग्रेडिएंट डालना है शैम्पू। जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं, मैक्सिमम घरों में क्लिनिक प्लस यूज़ होता है, तो इसलिए मैं क्लिनिक प्लस यहाँ पर शैम्पू एक सैसे डाल रही हूँ, ठीक है दोस्तों। चाहे जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं वो शैम्पू आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि सिर्फ आपको क्लिनिक प्लस ही डालना है, ठीक है फ्रेंड्स। जो भी शैम्पू आप यूज़ करते हैं ना वो आप डाल दीजिए एक चम्मच के करीब एंड इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। जब आप मिक्स करेंगे तो ये अच्छे से झाग बन जाएगा एंड ये हमारा शैम्पू बनकर रेडी है। फ्रेंड्स, जब हम नॉर्मली शैम्पू सिर्फ अप्लाई करते हैं तो हमारे बालों को बहुत ज़्यादा नुकसान होता है, बट अगर आप इस रेमेडी के हिसाब से अपने बालों को धोएंगे, इस रेमेडी को यूज़ करते हुए अपने बालों को साफ़ करेंगे तो आपके बालों को नुकसान कभी भी नहीं होगा। इनफैक्ट आपके बालों को बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, बहुत ही मतलब फ़ायदेमंद होगा आपके बालों के लिए। बाल बहुत तेज़ी से लंबे होंगे, बालों का झड़ना कम हो जाएगा एंड बालों में फ्रिजीनेस बिल्कुल भी नहीं आएगा, बालों में अच्छा सा हाइड्रेशन भी मेंटेन रहेगा। तो फ्रेंड्स, आपको इस लिक्विड से, इस शैम्पू से अपने बालों को धो लेना है इमीडिएटली, मतलब इसे लगाया एंड दो मिनट रहने दिया, उसके बाद हेयर वॉश कर लिया नॉर्मल पानी से, बस इतना ही आपको करना है, ठीक है। वीक में जितना दिन भी आप हेयर वॉश करते हैं उतना आप कर सकते हैं, दो दिन या फिर तीन दिन, उससे ज़्यादा तो हेयर वॉश नहीं करना चाहिए। आप देखेंगे आपके बाल बहुत परफेक्ट हो रहे हैं। जैसे जैसे आप इसे कंटिन्यू करते जाएंगे ना, आप इसके बिना मतलब हेयर वॉश करना आपको पसंद ही नहीं आएगा, इतने अच्छे आपके बाल हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आई थिंक मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया है, बट फिर भी कोई डाउट रह गया है, कोई क्वेश्चन रह गया है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का हंड्रेड परसेंट आंसर करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।